देश में कोरोना के लगातार घट रहे मामले बता रहे हैं कि देश कोरोना के खिलाफ जंग में सही दिशा में जा रहा है। देश में मंगलवार को भी कोरोना वायरस के दैनिक मामलों में गिरावट का सिलसिला जारी रहा। सोमवार के मुकाबले आज रिपोर्ट किए गए मरीजों की संख्या में हल्की गिरावट दर्ज की गई है। सोमवार को संक्रमण के 16,505 नए मामले सामने आए थे, जबकि पिछले 24 घंटे में संक्रमण के 16,375 नए मामले रिपोर्ट किए गए। वहीं इस दौरान 201 लोगों ने संक्रमण के चलते अपनी जान गंवाई। इसके साथ ही अब देश में कोरोना मृतकों की संख्या बढ़कर एक लाख उनचास हजार आठ सौ पचास हो गई है। पिछले 24 घंटे में उनतीस हजार इक्यानवे मरीजों ने वायरस को मात दी है और इलाज के बाद ठीक होकर घर लौटे हैं। वहीं देश में कोरोना वायरस के सक्रिय मामलों की संख्या लगातार दो लाख से नीचे बनी हुई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में संक्रमितों की संख्या बढ़कर एक करोड़ तीन लाख छप्पन हजार आठ सौ पैंतालीस हो गई है, जिसमें संक्रमण से ठीक हुए मरीजों की संख्या बढ़कर निन्यानवे लाख पिछहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन हो गई। आंकड़ों के अनुसार देश में कोविड 19 के कुल सक्रिय मामलों की संख्या दो लाख इकतीस हजार छत्तीस है, जिनका अस्पताल में इलाज जारी है। देश में मरीजों के ठीक होने की दर बढ़कर छियानवे दशमलव एक नौ प्रतिशत हो गई। वहीं कोविड 19 से मृत्यु दर एक दशमलव चार पाँच प्रतिशत है। वहीं आईसीएमआर के अनुसार 4 जनवरी तक जांचे गए नमूनों की कुल संख्या सत्रह करोड़ पैंसठ लाख इकतीस हजार नौ सौ सत्तानवे है। इनमें से आठ लाख छियानवे हजार दो सौ छत्तीस नमूनों का सोमवार को परीक्षण किया गया। कोरोना के दैनिक मामले बता रहे हैं कि दिल्ली समेत पूरे देश में कोरोना के नए मामलों में गिरावट आ रही है। वहीं ठीक होने वाले मरीजों की संख्या भी बढ़ी है। इसी बीच पिछले एक हफ्ते के आंकड़ों को देखें तो केरल और महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा मामले सामने आए हैं, जो पूरे देश में मिले नए मामलों का चौवालीस फीसदी है। यानी पिछले एक हफ्ते में देश के चौवालीस फीसदी नए केस सिर्फ इन दो राज्यों से मिले हैं। इस दौरान हर पांच नए मरीजों में से दो मरीज इन राज्यों में से हैं। 21 से 27 दिसंबर के दौरान महाराष्ट्र और केरल में देश भर के नए मामलों में अड़तीस फीसदी केस थे, जो पिछले हफ्ते बढ़कर चौवालीस फीसदी हो गए। उधर भारत में मंगलवार को ब्रिटेन म्यूटेंट स्ट्रेन के 20 नए मामले सामने आए। इसके साथ ही नए स्ट्रेन से संक्रमितों की कुल संख्या अट्ठावन हो गई है, जो चिंता बढ़ा रही है। Bureau report.